Hello friends, welcome to our YouTube channel. तो फ्रेंड्स, इंडियन पॉलिटी का ये हमारा अगला वीडियो है, लेक्चर नंबर 5 हम कह सकते हैं, ठीक है। और आज के इस वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे, तो जो कॉन्स्टिट्यूशन के Most Important Articles हैं फ्रेंड्स, जो पहले आपसे एग्जाम में पूछे आ चुके हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के माध्यम से, तो इनको आज हम डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, ये बेसिकली हम यूपीएससी, UPPSC या आप कह सकते हैं other state civil services exam और RORO, तो इन एग्जाम्स में जो भी क्वेश्चन आपसे पहले पूछे गए हैं तो उन क्वेश्चंस को आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास सेवेंथ शेड्यूल से है। आपको पता है, मैंने पहले की वीडियो में आपको बताया है कि जो सेवेंथ शेड्यूल है हमारा, वहां पर डिवीजन ऑफ पावर की हम बात करते हैं in between centre and state, और यहाँ पर तीन लिस्ट मेंशन है, स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट। तो फ्रेंड्स, उसी के ऊपर एक क्वेश्चन है कि जो हमारा ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन बना था तो यूनियन लिस्ट, स्टेट और कॉन्करेंट लिस्ट में कितने कितने सब्जेक्ट मेंशन थे, तो नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स कितने थे ये आपसे पूछा जा रहा है। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन ऑलरेडी 60th और 62 बीपीएससी प्रीलिम्स 2016 में पूछा जा चुका है। तो फ्रेंड्स, अगर यूनियन लिस्ट की हम बात करें तो आप कह सकते हैं कि यूनियन लिस्ट में ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे 97 एंट्रीज थी, बाद में ये बढ़कर के 100 हो गई थी, ठीक है। अगर करंट की बात करें तो यूनियन लिस्ट में आपके 100 सब्जेक्ट से 100 एंट्रीज लिखी गई हैं। अगर फ्रेंड्स स्टेट लिस्ट की हम बात करते हैं तो स्टेट लिस्ट में आपकी करंटली देखा जाए तो 61 एंट्रीज हैं, लेकिन ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में आपके 66 एंट्रीज लिखे हुए थे। अब यहां से जो 66 एंट्रीज लिखी गई थी, इनमें से 5 एंट्रीज को स्टेट लिस्ट से निकाल करके कॉन्करेंट लिस्ट में डाल दिया गया था, ठीक है। तो अब जो अगर करंट की हम बात करें तो जो स्टेट लिस्ट है उसमें से हम 5 और घटा देंगे तो करंटली हम कह सकते हैं total 61 items are there in the state list in the seventh schedule of the constitution of India. अगर हम कॉन्करेंट लिस्ट की बात करें फ्रेंड्स, तो ओरिजिनली इसमें 47 एंट्रीज थी, ठीक है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ओरिजिनली 47 एंट्रीज थी, बाद में इसमें 42nd amendment के द्वारा ये जो 5 एंट्रीज निकाली गई स्टेट लिस्ट से, इनको जोड़ दिया गया और ये आपका नंबर बढ़ के हो गया 52, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो आपका स्टेट लिस्ट से 5 आइटम्स निकाले गए थे वो किस अमेंडमेंट के माध्यम से निकाले गए थे, तो we can say that 42nd amendment act of 1976, ठीक है। तो यहां पर हमारा इस तरह से आप देखें तो ACB आपको बी ऑप्शन में दिखाई दे देगा, तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है हमारा कि under the constitution of India economic planning is a subject. अब पूछा जा रहा है कि भारत के संविधान में जो इकोनॉमिक प्लानिंग है ये आपका किस लिस्ट में मेंशन है। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आपका UPDA LDA prelims exam 2006 में ऑलरेडी पूछा जा चुका है। तो अगर इकोनॉमिक प्लानिंग की बात करें तो फ्रेंड्स आप देखेंगे कि जो हमारा कॉन्करेंट लिस्ट है यहाँ पर एंट्री नंबर 20, ध्यान रखिएगा, एंट्री नंबर 20 जो है ये बात करता है इकोनॉमिक प्लानिंग की। और जो प्लानिंग कमीशन बनाया गया भारत के अंदर, आप देखेंगे भारत के अंतर्गत पहले प्लानिंग कमीशन था, ठीक है, बाद में उसको रिप्लेस कर दिया गया 2014 में नीति आयोग से। तो जो प्लानिंग कमीशन था ये भी पूछा जाता है कि प्लानिंग कमीशन कब स्टेब्लिश हुआ था, तो आप कह सकते हैं 1950 में इसको स्टेब्लिश किया गया था।
और ये आप कह सकते हैं डिसॉल्व कब किया गया, तो इसका डिसोल्यूशन हो गया प्लानिंग कमीशन का 2014 में। ठीक है, तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात ये भी है, ये भी एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। और जो प्लानिंग कमीशन ये बनाया गया था वो इसी एंट्री के तहत बनाया गया था जो इकोनॉमिक प्लानिंग की हम बात कर रहे हैं कॉन्करेंट लिस्ट के अंतर्गत। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना होगा। यहीं पर एक और इंपॉर्टेंट चीज फैक्ट है जो आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स, कि अगर हम बात करें father of Indian economic planning, father of Indian economic planning, तो ये कौन है? तो ये हम कह सकते हैं एम विश्वेश्वरैया, एम विश्वेश्वरैया। तो सर एमवी भी शॉर्ट में इसको कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, सर एमवी भी अगर लिखा है एग्जाम में तो ये भी करेक्ट है। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स अगर हम कॉन्करेंट लिस्ट की बात करें तो एक एंट्री आप और याद रखिएगा, ये यूपीएससी के एग्जाम में पहले पूछा जा चुका है, जो एंट्री नंबर 17 है हमारा, एंट्री नंबर जो 17 है ये आपका क्या है, तो हम कह सकते हैं prevention of cruelty to animals, prevention of cruelty to animals, जो पशुओं के आप कह सकते हैं पशुओं के लिए जो क्रुएलिटी होती है उसको, उसकी प्रोहिबिशन, उसके प्रिवेंशन की बात करता है, जो एंट्री नंबर 17 है कॉन्करेंट लिस्ट का। ठीक है, तो सी ऑप्शन यहां पर हमारा करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following is a subject of concurrent list. इनमें से कौन सा कॉन्करेंट लिस्ट का सब्जेक्ट है? ठीक है, यूपी पीसीएस मेंस 2005 में क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा चुका है। Police, criminal matters, radio and television और फॉरेन अफेयर्स। तो अगर आपको आंसर पता है तो फ्रेंड्स आप अपना आंसर कमेंट सेक्शन में कोट भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स बी ऑप्शन इसका हमारा करेक्ट हो जाएगा। जो क्रिमिनल मैटर्स हैं they are under the we can say that concurrent list of the constitution of India. ठीक है, कॉन्करेंट लिस्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको क्रिमिनल मैटर्स मिलते हैं, cruelty, prevention of cruelty to animals की बात हम करते हैं कॉन्करेंट लिस्ट में ही। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स अगर हम पुलिस की बात करें तो ये आपका स्टेट लिस्ट में मेंशन होता है, ये आपका सब्जेक्ट है कहां पर, स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है। ठीक है, अगर हम फॉरेन अफेयर्स और रेडियो एंड टेलीविजन की बात करें फ्रेंड्स तो ये आपके यूनियन लिस्ट के सब्जेक्ट है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, रेडियो एंड टेलीविजन और फॉरेन अफेयर्स। अब थोड़ा लॉजिकल भी है, अगर आप ध्यान से देखें तो आपको चीजें समझ में आ जाएंगी। पुलिस स्टेट में वर्क करती है, है ना, सेंटर का उसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं होता है, तो पुलिस जो है आपका स्टेट लिस्ट में आ जाएगा। लेकिन अगर वहीं पर हम दिल्ली पुलिस की बात करें तो आप देखेंगे जो दिल्ली पुलिस है और पुलिस यूनियन टेरिटरीज में जो पुलिस अपॉइंटेड है, they are under the direct supervision of home ministry.
ठीक है, तो अगर हम स्टेट की बात करें, किसी स्टेट पुलिस सर्विसेज की बात करें, तो वहां पर आप देखेंगे कि ये आपके स्टेट लिस्ट के अंदर आ जाता है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है हमारा, ये यूपीएससी में ऑलरेडी पूछा जा चुका है, आईएएस के प्रीलिम्स में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि which of the following entry is subject of concurrent list. आपसे पूछा जा रहा है कि इसमें जो सब्जेक्ट्स ऑफ लेजिस्लेशन दिए गए हैं ये इनमें से कौन सा कॉन्करेंट लिस्ट का पार्ट है। तो आप देखेंगे population control and family planning, public health and sanitation, per person tax और ट्रेजर ट्रेवल। ठीक है, तो आप देखेंगे friends population control and family planning जो है ये हाल ही में मुद्दा अभी न्यूज में भी रहा है, जब हम फैमिली प्लानिंग के लिए बात कर रहे थे, गवर्नमेंट जो हमारी इसके लिए कदम उठाने की बात कर रही थी या लॉ बनाने की बात कर रही थी, तो काफी न्यूज में भी रहा है। तो अभी भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि जो पॉपुलेशन कंट्रोल और फैमिली प्लानिंग है, it is we can say that it is given under the concurrent list of the constitution of India. ठीक है, अब अगर ये जो पॉपुलेशन कंट्रोल फैमिली प्लानिंग की हम बात करें तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ये ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में मौजूद नहीं था। ठीक है, जो पॉपुलेशन कंट्रोल और फैमिली प्लानिंग है ये एंट्री ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में मौजूद नहीं थी, तो हम कह सकते हैं इसको एक अमेंडमेंट के द्वारा कॉन्करेंट लिस्ट में ऐड किया गया था। और आपका अमेंडमेंट कौन सा था, तो आप कह सकते हैं 42nd constitution amendment act 1976, जो 42वां संविधान संशोधन अधिनियम 1976 में हुआ था, उसके द्वारा इसे ऐड किया गया था। अगर पब्लिक हेल्थ और सैनिटेशन की हम बात करें फ्रेंड्स, तो ये आपका स्टेट लिस्ट का मुद्दा है, ध्यान रखिएगा, ये आपका स्टेट लिस्ट में दिया हुआ है। ठीक है, वहीं पर पर पर्सन टैक्स और ट्रेजर ट्रेवल की हम बात करें तो फ्रेंड्स ये भी आपके स्टेट लिस्ट के ही सब्जेक्ट्स दिए गए हैं। तो एटलीस्ट जितने सब्जेक्ट्स आपसे देखिए, सारा पूरा लिस्टिंग तो याद करना इम्पॉसिबल भी है और याद भी नहीं रह पाएगा वो आपको, जितने सब्जेक्ट्स लिखे हुए हैं 100, 61 और 52 सब्जेक्ट्स, लेकिन आप जो एग्जाम में पूछ लिया गया है वो इंपॉर्टेंट है, तो उतने सब्जेक्ट आपको पता होने चाहिए। तो पब्लिक हेल्थ सैनिटेशन में काफी कंफ्यूजन हो जाता है लोगों को और इसमें ज्यादातर कॉन्करेंट लिस्ट का आंसर टिक करके आते हैं। ठीक है, लेकिन ध्यान रखिएगा पब्लिक हेल्थ एंड सैनिटेशन जो है ये स्टेट लिस्ट में दिया गया है, पर पर्सन टैक्स और ट्रेजर ट्रेवल भी आपका स्टेट लिस्ट में ही मेंशन है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है हमारे पास, education which was initially a state subject was transferred to the concurrent list by which amendment। तो अब तो कई बार ये कोई आंसर, इसका आंसर मैंने आपको बता दिया, और ये आप क्वेश्चन आपका UPPCS mains 2017, UPPCS lower subordinate 2008, लगातार पूछा गया है ये क्वेश्चन। तो फ्रेंड जो एजुकेशन है it is along with 4 other subjects transferred from the state list to concurrent list by the 42nd Constitution Amendment Act of the Constitution of India। जो 42वां संविधान संशोधन अधिनियम हुआ था हमारा 1976 में, उसके द्वारा एजुकेशन और इसके साथ 4 और सब्जेक्ट्स थे जिनको स्टेट लिस्ट से निकाल करके कॉन्करेंट लिस्ट में डाल दिया गया था। ठीक है, अब वो सब्जेक्ट्स कौन कौन से थे तो आप देखेंगे, एक आपका था एजुकेशन, एजुकेशन के बाद फ्रेंड्स हम देखें फॉरेस्ट्री, ठीक है, उसके बाद wild life and bird protection, wild life and bird protection, the administration of justice, ये अगला सब्जेक्ट था, the administration of justice. उसके बाद था friends weight and measure, weight and measure. तो ये आपके 5 सब्जेक्ट थे जिनको स्टेट लिस्ट से निकाल करके कॉन्करेंट लिस्ट में ट्रांसफर कर दिया गया है, ठीक है। और ये जो ट्रांसफर हुआ है वो किस अमेंडमेंट के द्वारा हुआ है, तो हम कह सकते हैं 42nd constitution amendment act 1976। तो ये सारे ही सब्जेक्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में कभी भी ये पूछे जा सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है कि which of the following provision of the constitution of India have bearing on education. आपसे पूछा जा रहा है कि ये जो प्रोविजंस लिखे गए हैं इनमें से कितने प्रोविजंस ऐसे हैं जहां पर एजुकेशन की बात की गई है। तो अगर directive principle of state policy की हम बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर भी एजुकेशन की बात हुई है। Rural and urban local bodies की हम बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर भी आप देखेंगे तो एजुकेशन की बात की गई है, ठीक है। आप देखेंगे आर्टिकल 243W जो है हमारा, आर्टिकल 243W है ना, ये आप कह सकते हैं कि म्यूनिसिपैलिटीज को इंपावर करता है for make any provisions with respect to the we can say that education, ठीक है। अगर हम फ्रेंड्स पार्ट 4 की बात करें डीपीएसपी की, तो जो आर्टिकल 45 है हमारा डीपीएसपी में आप देखेंगे आर्टिकल 45 एजुकेशन की बात करता है पार्ट 4 में, which deals with the आप कह सकते हैं कि it empowered the panchayat and other local bodies to provide education. यहाँ पर हम देखेंगे अर्ली जो एजुकेशन की बात की जाती है आर्टिकल 45 में। फंडामेंटल राइट्स में भी आप कह सकते हैं आर्टिकल 21A में एजुकेशन की बात होती है, इनके अलावा जो प्रोविजंस लिखे गए हैं, ठीक है। जो आपका फिफ्थ शेड्यूल है, फिफ्थ शेड्यूल में भी फ्रेंड्स एजुकेशन की बात होती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, डायरेक्टली डील करते हैं एजुकेशन से, तो तीसरा भी हमारा करेक्ट है। सिक्स्थ शेड्यूल भी हमारा डील करता है एजुकेशन से। ये दोनों आपके ट्राइबल और शेड्यूल्ड एरियाज और ट्राइबल एरियाज से रिलेटेड है, administration and control of the tribal and scheduled areas, ठीक है। फिफ्थ और सिक्स्थ शेड्यूल असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम की बात करते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स सेवेंथ शेड्यूल की बात करें तो यहाँ पर भी आपको एजुकेशन से रिलेटेड मुद्दा मिल जाएगा। तो आप देखेंगे यहाँ पर सारे ही ऑप्शन हमारे करेक्ट लिखे गए हैं, ठीक है, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन आपका यूपीएससी में ऑलरेडी पूछा चुका है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है which one of the following schedules of the constitution of India contains provisions regarding anti defection law. दल बदल विरोधी कानून की बात कहां पर की गई है? तो जो 10th schedule है हमारा फ्रेंड्स, इसको 52nd कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1985 के द्वारा कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया गया था, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इसे एंटी डिफेक्शन लॉ बोला जाता है। We can say that it contains provisions regarding anti defection law, and we can also say that it lays down the process by which legislature may be disqualified on the ground of defection. मतलब जो MP और MLA हैं उनका जो डिस्क्वालिफिकेशन है on the ground of defection, मतलब अगर वो दल बदल कर रहे हैं, अपना दल बदल दे रहे हैं, तो इसके उपलक्ष्य में जो लॉज बनाए गए हैं वो आपके एंटी डिफेक्शन लॉ के नाम से जाने जाते हैं, जो कि आपके कॉन्स्टिट्यूशन में 10th schedule में दिए गए हैं। अब ये ओरिजिनली नहीं थे, ठीक है। अगर ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, ठीक है, तो वहां पर आपका 10th schedule नहीं था, वहां पर केवल 8 शेड्यूल थे। जो हमारा 9वां, 10वां, 11वां, 12वां, ये जो 4 शेड्यूल ऐड हुए ये बाद में अमेंडमेंट से ऐड किए गए हैं, ठीक है। तो जो 10th schedule है ये आपका 52nd amendment से ऐड किया गया, ये आपका एंटी डिफेक्शन लॉ की बात करता है। जो 11th schedule है ये आपका पंचायती राज की बात करता है, 73rd amendment से ऐड किया गया। 74th amendment से आपका 12th schedule add किया जो म्यूनिसिपैलिटी की बात करता है। वहीं पर अगर हम 9th schedule की बात करें तो यहाँ पर हम लैंड रिफॉर्म्स की बात करते हैं, लैंड रिफॉर्म्स जो कि फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया गया था। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। Marriage, divorce and adoption are an entry in the 7th schedule of the Constitution of India under which list? जो मैरिज, डाइवोर्स या एडॉप्शन की हम बात करते हैं तो ये आपके किस लिस्ट में दिया गया है, ये आपका किस लिस्ट का सब्जेक्ट है लेजिस्लेशन का, यूनियन लिस्ट का, स्टेट लिस्ट का या कॉन्करेंट लिस्ट का? तो फ्रेंड ध्यान रखिएगा, जो मैरिज, डाइवोर्स एंड एडॉप्शन है it is given under the entry 5 of the concurrent list of the Constitution of India in 7th schedule, ठीक है। जो 7वां शेड्यूल है हमारा उसमें आप देखेंगे कि जो कॉन्करेंट लिस्ट दिया गया है, जो तीसरी लिस्ट है हमारी, ठीक है, पहली लिस्ट है यूनियन लिस्ट, दूसरी है स्टेट लिस्ट, तीसरी है आपकी कॉन्करेंट लिस्ट। तो आप कह सकते हैं जो कॉन्करेंट लिस्ट है हमारा उसका जो एंट्री नंबर 5 है वो इन सारी चीजों की बात करता है, मैरिज, डाइवोर्स एंड एडॉप्शन की। तो अब आप देखेंगे ट्रिपल तलाक का मुद्दा काफी न्यूज में रहा है, हमेशा ही रहता है, तो ये क्वेश्चन हमेशा से इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कभी भी आपसे एग्जाम में पूछा सकता है। यूपीपीसीएस लोअर स्पेशल प्रीलिम्स 2010 में क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है। तो फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि which schedule of the Constitution of India contains special provision for the administration and control of scheduled areas in several states। संविधान का कौन सा शेड्यूल है, कौन सी अनुसूची है जो आपके एडमिनिस्ट्रेशन और कंट्रोल की बात करती है शेड्यूल्ड एरियाज के, ठीक है। तो यहां पर आप देखिए फ्रेंड्स बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जो आपकी पांचवी अनुसूची है ये क्या बताती है हमें? It contains the special provisions with respect to the administration and control of scheduled areas in several states, please remember. अब फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आपका यूपीएससी प्रीलिम्स 2008 में पूछा गया, उसके बाद पीसीएस मेंस 2016 में पूछा गया और फिर पीसीएस प्रीलिम्स 2019 में पूछा गया। ठीक है, तो देखिए करंट पैटर्न पे ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। फ्रेंड्स अगर हम शेड्यूल 5 की बात करें तो ये एडमिनिस्ट्रेशन कंट्रोल की बात करता है शेड्यूल्ड एरियाज की इन सेवरल स्टेट एक्सेप्ट, यहाँ पर 4 स्टेट को छोड़ देता है, असम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम। ध्यान रखिएगा असम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम, इनको छोड़ करके जो बाकी स्टेट्स हैं वहां पर अगर हम एडमिनिस्ट्रेशन कंट्रोल की बात करेंगे शेड्यूल्ड एरिया में तो वो प्रोविजन आपको कहाँ मिलेंगे? शेड्यूल आपका जो फिफ्थ शेड्यूल है वहां पर आपको मिलेंगे। अगर असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम में अगर हमें ये एडमिनिस्ट्रेशन करना हो शेड्यूल्ड एरियाज में तो हमें इससे रिलेटेड जो प्रोविजन है कॉन्स्टिट्यूशन में वो कहाँ मिलेगा? तो हम कह सकते हैं it is provided in the sixth schedule of the constitution of India. जो सिक्स्थ शेड्यूल है हमारा भारतीय संविधान का, उसमें हम बात करते हैं administration control of scheduled areas और tribal areas in Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. ठीक है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगर थर्ड शेड्यूल की बात करें फ्रेंड तो यहाँ पर आपके ओथ एंड अफर्मेशन लिखे गए हैं। सेवेंथ शेड्यूल में डिवीजन ऑफ पावर दिया गया है। अगर नाइन्थ शेड्यूल की बात करें तो ये आपका फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट से ऐड हुआ था और यहाँ पर लैंड रिफॉर्म्स की बात की गई है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा वो है which one of the following is not correctly matched. आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा करेक्टली मैच्ड नहीं है। एक तरफ आर्टिकल दिए गए हैं और दूसरी तरफ स्टेट का नाम लिखा गया है। और बेसिकली आप देखेंगे फ्रेंड्स तो 371A से लेकर के जो J तक के 371J तक के ARTICLES लिखे गए हैं, वहां पर हम स्पेशल प्रोविजंस की बात करते हैं with respect to certain states, with respect to certain states of India. ठीक है, तो आइए सारे सभी को देख लेते हैं क्योंकि आपसे एग्जाम में कभी भी कुछ भी पूछा जा सकता है। तो फ्रेंड्स अगर हम 371A की बात करें तो ध्यान रखिएगा it talks about the special provision with respect to the state of Nagaland. ठीक है, इससे पहले फ्रेंड्स 371 जो है ध्यान रखिएगा, जो 371 है it talks about the special provisions with respect to the state of Maharashtra and Gujarat. Maharashtra and Gujarat, यहां पर स्पेशल प्रोविजंस की बात की गई है 371 में। ठीक है, 371A में नागालैंड की बात की गई है। 371 अगर बी की बात करें फ्रेंड्स तो यहां पर असम की बात की गई है। 371C की बात करें तो 371C में आपका मणिपुर दिया हुआ है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो यही हमारा गलत लिखा हुआ है, आपसे पूछा जा रहा था not correctly match, तो सी में मेघालय लिखा हुआ है, यहाँ पर क्या होना चाहिए था, यहाँ पर होना चाहिए था मणिपुर। ठीक है, अगर हम 371D की बात करें फ्रेंड्स तो 371D में आपको आंध्र प्रदेश एंड तेलंगाना देखने को मिलेगा।
371E में आप देखेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पर establishment of central university in Andhra Pradesh कहा गया है, यूनिवर्सिटी की बात की गई है। ठीक है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी के एस्टेब्लिशमेंट की बात की गई है कहां पर, आंध्र प्रदेश के। अगर 371F की बात करें फ्रेंड्स तो यहाँ पर स्पेशल प्रोविजन दिया गया है with respect to the state of Sikkim. अगर 371G की बात करें तो यहाँ पर बात होती है मिजोरम की। 371H में फ्रेंड्स अरुणाचल प्रदेश की बात की जाती है। 371 अगर आई की बात करें फ्रेंड्स तो यहाँ पर हम गोवा की बात करते हैं और फाइनली 371J में हम कर्नाटक की बात करते हैं। ठीक है, तो ये आपको सारे स्टेट्स पता होने चाहिए, याद होने चाहिए। तो यहाँ पर सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं friends, the constitutional status has been given to panchayat. पंचायतों को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस किस आर्टिकल में दिया गया है, ये आपसे पूछा गया था। यूपीएससी आरआई का एग्जाम हुआ था 2014 में, ये क्वेश्चन आ चुका है। उसके बाद यूपी पीसीएस प्रीलिम्स 2015 में आ चुका है। उसके बाद राजस्थान पीसीएस प्रीलिम्स 2007 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो फ्रेंड्स अगर कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस की बात करें पंचायतों की तो it is given under article 243 of the constitution of India. In fact अगर हम देखेंगे फ्रेंड्स तो जो हमारा पार्ट 9 है, पार्ट 9 में आप देखेंगे ये ARTICLES कितने कंटेन करता है, तो पहले हम देख चुके हैं 243 से लेकर के 243 ओ तक के जो प्रोविजंस हैं वो पंचायतों के लिए हैं। ठीक है, जो पार्ट 9 में दिए गए हैं ये ओरिजिनली नहीं थे, तो इनको ऐड किया गया था 73rd constitution amendment act 1992 के द्वारा। ठीक है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पंचायतों की बात करें फ्रेंड्स तो और इसी अगर अमेंडमेंट की बात करें तो 73वें ही अमेंडमेंट के द्वारा आप देखेंगे कि आपका 11th schedule भी ऐड किया गया था। ठीक है, और पार्ट 9 ऐड किया गया था। तो पार्ट 9 में 243 से 243 ओ तक के जो प्रोविजंस हैं ये पंचायतों के बारे में बताते हैं। अब आपका पी से 243 पी से क्या चालू हो जाएगा, तो हम कह सकते हैं वो आपका म्यूनिसिपैलिटी चालू हो जाएगा। ठीक है, 243 पी से लेकर के 243 ZG तक, तो यहाँ पर आपके म्यूनिसिपैलिटी आ जाएंगे। ठीक है, और फिर उसके बाद आपका कोऑपरेटिव सोसाइटी आ जाएगा। और जो आपके म्यूनिसिपैलिटी है वो आपका पार्ट 9A में दिया गया है, ध्यान रखिएगा। और जो कोऑपरेटिव सोसाइटी है वो आपके पार्ट 9B में दिए गए हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है the provision that no bill imposing tax can be introduced in the legislature except on the recommendation of president is covered in the constitution of India under. कहा गया है कि लेजिस्लेचर के द्वारा कोई भी बिल इंपोज करने वाला जो लॉ है, सॉरी कोई भी टैक्स इंपोज करने वाला जो बिल है वो तब तक रिप्रेजेंट नहीं किया जाएगा, इंट्रोड्यूस नहीं किया जाएगा जब तक उसको प्रायर रिकमेंडेशन से प्रेसिडेंट का प्रायर रिकमेंडेशन ना मिला हो। ठीक है, ये आपसे कहा जा रहा है कि ये आपके किस आर्टिकल में प्रोविजन दिया गया है कि किसी भी बिल को हम पार्लियामेंट में पेश नहीं कर सकते, लेजिस्लेचर के द्वारा पेश नहीं किया जा सकता अगर वो टैक्स से रिलेटेड है, जब तक कि उसको प्रायर रिकमेंडेशन ना मिली हो किसकी, प्रेसिडेंट की। तो ये पर्टिकुलर चीज आपकी किस किस आर्टिकल में लिखी गई है? तो हम देखेंगे फ्रेंड जो आर्टिकल 117 है हमारा, है ना, जो आर्टिकल 117 है, ये आप देखेंगे फाइनेंशियल बिल्स की बात करता है। ठीक है, तो जो फाइनेंशियल बिल्स होते हैं फ्रेंड्स, उसमें ये बात लिखी गई है कि अगर कोई भी ऐसा अमेंडमेंट किया जा रहा है जो कि नए प्रोविजंस बना रहा है with respect to the imposition, abolition, remission, alteration of any existing tax law or introduce a new tax law, it shall not be introduced or moved except on the recommendation of president। जब तक प्रेसिडेंट का रिकमेंडेशन, प्रायर रिकमेंडेशन नहीं मिलेगा, तब तक कोई भी हम ऐसा बिल नहीं पेश करेंगे लेजिस्लेचर के द्वारा जिससे किसी भी टैक्स को, आप कह सकते हैं कोई भी फाइनेंशियल बिल नहीं पेश करेंगे जिससे कोई नया टैक्स इंपोज किया जा रहा हो, कोई टैक्स एबॉलिश किया जा रहा हो, किसी टैक्स को कम या ज्यादा किया जा रहा हो, या किसी टैक्स का अल्टरेशन किया जा रहा हो। ठीक है, अगर हमें ये बिल पेश करना है तो हमें प्रेसिडेंट की प्रायर रिकमेंडेशन लेनी पड़ेगी। तो ये बात हमें आर्टिकल 117 बताता है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए, और ये क्वेश्चन आपका पीसीएस में 2013 में ऑलरेडी पूछा जा चुका है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है which one of the following articles of the constitution provides for all India services. All India services किस आर्टिकल में दिया गया है? तो ये क्वेश्चन भी आपका यूपी पीसीएस आरआई 2014 में पूछा गया, उसके बाद पीसीएस मेंस 2012 में पूछा गया। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, और ये तो आपको पता ही होना चाहिए यदि आप स्टेट सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स इसका सी ऑप्शन हमारा एकदम करेक्ट हो जाएगा। जो आर्टिकल 312 है वो ऑल इंडिया सर्विसेज की बात करता है and it provides for all India services, please remember. ठीक है, ऐसा अब इस आर्टिकल में क्या लिखा हुआ है तो आप देखेंगे इस आर्टिकल में जो सुप्रीम अथॉरिटी दी गई है वो काउंसिल ऑफ स्टेट्स को दी गई है, मतलब राज्यसभा के हाथ में ये पावर होती है। We can say that if Council of State had declared by resolution supported by not less than 2/3 of members present and voting that it is necessary or expedient in national interest for the creation of one or more all India services, तो हम कह सकते हैं पार्लियामेंट में by law provides for one or more all India services। अगर राज्यसभा को लगता है कि नेशनल इंटरेस्ट में और राष्ट्र के हित में ये चीज बहुत ही आवश्यक है और जरूरी है कि एक ऑल इंडिया सर्विसेज क्रिएट किया जाए, तो ये एक रिजोल्यूशन पास करेगा which should be supported by 2/3 members present and voting. ठीक है, तो यहाँ पर एक स्पेशल मेजोरिटी की बात की गई है और जो रिजोल्यूशन होगा ये उसकी मेजोरिटी है, ध्यान रखिएगा। और अगर रिजोल्यूशन जो आपका है इस स्पेशल मेजोरिटी से पास हो जाता है तो पार्लियामेंट आकर के स्टेट्स के लिए एक ऑल इंडिया सर्विसेज क्रिएट कर देगा, ठीक है, लॉ बना करके। तो ये बात आपका आर्टिकल 312 बताता है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स अगला है which one of the following pair institution and articles of the constitution is properly match. एक तरफ इंस्टीट्यूशन लिखे गए हैं, दूसरी तरफ ARTICLES लिखे गए हैं, आपको बताना है कौन सा यहाँ पर करेक्टली मैच्ड है, कौन सा सही लिखा हुआ है। और पीसीएस 2008 में क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है। तो फ्रेंड्स आप देखिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की अगर हम बात करें फ्रेंड्स, तो जो Supreme Court of India it is given under article 124, article 124, तो पहला हमारा गलत हो जाएगा। अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात करें फ्रेंड्स तो ये आपका आर्टिकल 324 में ही दिया गया है। अगर हम पार्ट 15 की बात करें, अगर हम पार्ट 15 की बात करें तो it contains provision from article 324 to article 329, और जो कि आपका क्या डील करते हैं, इलेक्शन से रिलेटेड है, ठीक है। आर्टिकल 324 क्लॉज 2 क्या कहता है कि जो इलेक्शन कमीशन होगा it shall consist of chief election commissioner and such number of other commissioners as president may for from time to time fix। मतलब प्रेसिडेंट जितना डिसाइड कर दे उतने अदर इलेक्शन कमिश्नर्स होंगे और उनके साथ एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होगा। तो ये बात आपका आर्टिकल 324 क्लॉज 2 में लिखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि आपसे यही पूछा जा रहा था कि कौन सा करेक्टली मैच्ड है। अगर हम friends union public service commission की बात करें तो it is given under article 315, 315 में दिया गया है, ठीक है। जो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन है यूपीएससी, इसकी बात आर्टिकल 315 में की गई है, ठीक है। इसको थोड़ा साफ लिख देते हैं, आर्टिकल 315। अगर अटॉर्नी जनरल की बात करें फ्रेंड्स तो ये आपका आर्टिकल 76 में दिया गया है। तो ये आपके सारे ऑप्शंस गलत हैं, केवल बी वाला ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट लिखा गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगर आर्टिकल 351 की बात करें तो यहाँ पर हम डेवलपमेंट ऑफ हिंदी लैंग्वेज की बात करते हैं, ध्यान रखिएगा, डेवलपमेंट ऑफ हिंदी लैंग्वेज किसमें, आर्टिकल 351 में। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है which one of the following is not correctly matched। आपसे पूछा जा रहा है कि इसमें कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। अब यहाँ पर एक तरफ आर्टिकल लिखे गए हैं, दूसरी तरफ उसमें क्या प्रोविजन कंटेन किया गया है ये लिखा गया है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आपका यूपी पीसीएस प्रीलिम्स 2013 में ऑलरेडी पूछा जा चुका है। अगर आर्टिकल 39A की बात करें फ्रेंड्स तो ध्यान रखिएगा आर्टिकल 39A जो है ये आपका इक्वल जस्टिस और फ्री लीगल एड की ही बात करता है, ठीक है। तो पहला तो हमारा बिल्कुल करेक्ट लिखा गया है, तो ये आंसर हो नहीं सकता। आर्टिकल 40 में ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत की बात की गई है, ये भी आपका करेक्ट लिखा गया है। ये सब आपके डीपीएसपी हैं, directive principle of state policy. Article 44 में आपका यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात की गई है, तो ये भी कॉमन सिविल कोड आपका कहां पर मौजूद है, तो आर्टिकल 44 में मौजूद है। फ्रेंड्स अगर आर्टिकल 48 की बात करें तो ध्यान रखिएगा यहां पर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री की बात की जाती है, Organisation of agriculture and animal husbandry की बात आर्टिकल 48 में की जाती है। अगर separation of judiciary from executive की हम बात करें तो ये आपका आर्टिकल 50 में दिया गया है, ध्यान रखिएगा आर्टिकल 50, ठीक है। तो डी वाला ऑप्शन हमारा गलत लिखा गया है, तो यही हमारा सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपका यूपी पीसीएस प्रीलिम्स 2013 में ऑलरेडी पूछा जा चुका है। मैच the following है, एक तरफ आपके आर्टिकल लिखे गए हैं, दूसरी तरफ आप कह सकते हैं उनसे रिलेटेड प्रोविजन, तो मैच करना है आपको। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड अभी हम लोगों ने देखा है आर्टिकल 44 में दिया गया है। फॉर्मेशन ऑफ विलेज पंचायत ये बात की गई है आर्टिकल आप देखेंगे 48 में, ठीक है।
उसके बाद फ्रेंड्स एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री की अगर हम बात करें, सॉरी अगर आप ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत की बात करें फ्रेंड्स, तो फॉर्मेशन ऑफ विलेज पंचायत जो है ये आपका आर्टिकल 40 प्रोवाइड कराता है, ठीक है। ये आपका कौन प्रोवाइड कराता है, आर्टिकल 40। यहां पर हम देखिए एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री जो है ये आपका आर्टिकल 48 में दिया गया है। उसके बाद फ्रेंड्स अगर सेपरेशन ऑफ जुडिशरी की बात करें फ्रॉम एग्जीक्यूटिव से, तो ये आपका आर्टिकल 50 में दिया गया है। यहां पर आप देखिए जो अगला है हमारा प्रमोशन ऑफ इंटरनेशनल पीस, तो ये आपका आर्टिकल 51 में दिया गया है, ठीक है। तो ये आप कह सकते हैं इसका सही मिलान होगा। एक बार फिर से देख लेते हैं, फॉर्मेशन ऑफ विलेज पंचायत ये आपका आर्टिकल 40 में लिखा गया है, तो यहाँ पे कोई भी प्रोविजन कोई भी आर्टिकल नहीं मैच कर रहा है इससे। अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड की हम बात करें फ्रेंड्स, तो ये आपका आर्टिकल 44 में दिया गया है। एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री की बात आर्टिकल 48 में की जाती है। Separation of judiciary from executive ये बात आर्टिकल 50 में लिखी गई है। और ध्यान रखिएगा आर्टिकल 50 में जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव के बीच के हम सेपरेशन की बात करते हैं, यहाँ पर हमारा लेजिस्लेचर नहीं आता है, ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। Separation of judiciary from executive ये आपका आर्टिकल 50 में दिया गया। Promotion of international peace and justice ये आपका आर्टिकल 51 बात करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, तो यहां पर आप कह सकते हैं 40 होना चाहिए था, यहां पर 40 होना चाहिए था, तो आपका यहां पर ये इससे मैच हो जाता, ठीक है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा मैच का ही ये क्वेश्चन है और यूपी पीसीएस प्रीलिम्स 2020 में क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा चुका है, तो लेटेस्ट क्वेश्चन है हमारे लिए। तो आर्टिकल 61 की अगर हम बात करें फ्रेंड्स, तो अब आप देखिए इसको आप अटेम्प्ट भी कर सकते हैं क्वेश्चन को, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स आर्टिकल 61 में हम इंपीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट की बात करते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो पहले का दूसरा हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगर 67B की बात करें फ्रेंड्स, तो यहाँ पर इंपीचमेंट ऑफ वाइस प्रेसिडेंट की बात किया जाता है, मतलब रिमूवल ऑफ वाइस प्रेसिडेंट आप कह सकते हैं। इंपीचमेंट केवल और केवल प्रेसिडेंट का होता है और किसी का नहीं होता है, वाइस प्रेसिडेंट का रिमूवल होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो आर्टिकल 67B जो है इसमें रिमूवल ऑफ वाइस प्रेसिडेंट दिया गया है। अगर आर्टिकल 94 की हम बात करें तो यहाँ पर हम रिमूवल की बात करते हैं किसकी, स्पीकर के रिमूवल की बात करते हैं। और आर्टिकल 90 में हम देखते हैं कि removal of deputy chairman of Rajya Sabha की हम बात करते हैं, क्योंकि चेयरमैन जो है राज्यसभा का वो कौन है, वो आपका वाइस प्रेसिडेंट ही है। तो वाइस प्रेसिडेंट का रिमूवल किसमें दिया गया है, तो आप देखेंगे 67B में दिया गया है। लेकिन अगर डिप्टी चेयरमैन की हम बात करें राज्यसभा की, तो इसका रिमूवल दिया गया है आपका आर्टिकल 90 में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है हमारे पास मैच का ही ये भी क्वेश्चन है और ये आपका यूपी पीसीएस प्रीलिम्स 2010 में ऑलरेडी पूछा चुका है। तो फ्रेंड्स आर्टिकल 14 में इक्वालिटी की बात की जाती है 14 से 18 में। आर्टिकल 36 की बात करें जहां पर आपका फंडामेंटल राइट सेक्शन खत्म होता है, मतलब डीपीएसपी हमारा यहां से स्टार्ट होता है, 12 से 35 आपका पार्ट 3 में आता है।
पार्ट 3 में आपका आर्टिकल 12 से 35 आता है और 36 से हमारा डीपीएसपी स्टार्ट हो जाता है 51 तक। उसके बाद 51A में आपका ड्यूटीज दिया गया है, ठीक है, जो कि आपका बाद में ऐड हुआ था 44th constitution amendment act 1978 के द्वारा, ठीक है, और इसको स्वर्ण सिंह की कमेटी की रिकमेंडेशन पे ऐड किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। तो आर्टिकल 14 में आपका राइट टू इक्वालिटी दिया गया है। उसके बाद आर्टिकल 36 की हम बात करें फ्रेंड्स तो it is related to DPSP. अगर हम आर्टिकल 74 की बात करें तो यहां पर आप कहेंगे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की बात की जाती है, appointment of the council of minister, ठीक है। आर्टिकल 75 में हम देखते हैं friends appointment of the ministers and prime minister की बात की जाती है। आर्टिकल 74 में लिखा हुआ है कि there should be a council of minister to aid and advise the president. आप देखेंगे कि जो प्रेसिडेंट है वो अपनी डिस्क्रिशनरी पावर्स के अलावा, जो कि बहुत कम है डिस्क्रिशनरी पावर्स, उनके अलावा जितने भी डिसीजन लेता है वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड और एडवाइस पे ही लेता है। मतलब जो प्रेसिडेंट है वो कभी बिना काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के नहीं रह सकता, ठीक है। तो ये बात आप कह सकते हैं कहां से हमें पता चलती है, आर्टिकल 74 से पता चलती है। उसके बाद फ्रेंड्स आर्टिकल 368 में power of parliament to amend this constitution की बात की जाती है। तो कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने की पावर आर्टिकल 368 में लिखी गई है। यहाँ पर हम डिफरेंट तरह की मेजोरिटीज को भी देखते हैं, लाइक सिंपल मेजोरिटी और एब्सोल्यूट मेजोरिटी, स्पेशल मेजोरिटी, ठीक है। तो friends article 14 right to equality हो जाएगा, 36 डीपीएसपी हो जाएगा, 74 में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की बात करेंगे और 368 में हम कह सकते हैं अमेंडमेंट की बात की जाती है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन हमारा यूपीपीसीएस मेंस 2016 में पूछा गया है, मैच the following का है। तो to admit new state by law, ये बात कहां पे आ गई, तो आप कह सकते हैं आर्टिकल 2 में ये बात कही गई है। अगर एडमिशन की हम बात करते हैं, एडमिशन और एस्टेब्लिशमेंट की हम बात करते हैं, तो वहां पर आर्टिकल 2 के में आपके ये प्रोविजंस लिखे गए हैं, ठीक है। अगर हम फॉर्मेशन की बात करें कि हमें कोई नया स्टेट बनाना है by altering its area boundary name और एक्सेट्रा, तो ये बात आपका आर्टिकल 3 में लिखा गया है, प्लीज रिमेंबर, ठीक है। अगर हम फॉर्मेशन की बात करें by altering its area boundary, तो ये आपका आर्टिकल 3 में लिखा गया है। अगर हम एडमिशन की बात करें, admission of a new state in the union of India, तो ये बात आपका आर्टिकल 2 में लिखा गया है। अगर राइट टू इक्वालिटी की बात करें फ्रेंड्स, तो आप देखेंगे ये हमारा आर्टिकल 14 से 18 तक मौजूद है। Protection against arrest and detention की बात करें तो ये आपका आर्टिकल 22 में दिया गया है। और अगर पावर ऑफ प्रेसिडेंट की बात करें टू एसेंट एनी बिल, तो ये पर्टिकुलर चीज आपके आर्टिकल 111 में लिखी गई है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन हमारा, इसने लड़ी लगा दी है, UPPCS mains 2011, UPPCS mains 2005, UPPCS prelims 2002, lower subordinate 2002 और आईएएस में भी ये क्वेश्चन पूछ लिया गया 2001 में, ठीक है। तो आपसे मैच the following करने के लिए कहा गया है। तो आर्टिकल 54 की अगर हम बात करें फ्रेंड्स, तो it is related to the president और यूनियन। तो अगर हम 54 की बात करें तो यहाँ पर manner of the election of president की बात की गई है, तो ये हमारा बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है। आर्टिकल 75 में अभी मैंने आपको बताया कि प्राइम मिनिस्टर या अदर जो मिनिस्टर्स हैं उनको प्राइम मिनिस्टर की सलाह से प्रेसिडेंट नियुक्त करेगा या अपॉइंट करेगा, ये बात आपका आर्टिकल 75 में लिखा गया है।
आर्टिकल 155 की अगर हम बात करें फ्रेंड्स, तो जो आर्टिकल 155 है deals with the appointment of the governor of the state, ठीक है। तो यहाँ पर सी वाला भी सही है, बी भी सही है, ए भी सही है। अगर 164 की बात करें तो यहाँ पर हम चीफ मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अपॉइंटमेंट की बात कहते हैं, तो डी वाला भी हमारा बिल्कुल करेक्ट मैच है। तो यहाँ पर मैच में क्या आ जाएगा, 1 2 3 एंड 4, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में ये रिपीटेडली पूछा गया है। तो फ्रेंड्स अगर ये सेशंस आपको अच्छे लग रहे हों और आपका अच्छा रिवीजन हो रहा हो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि कोई भी नया वीडियो यहाँ पर अपलोड किया जाए तो उसकी नोटिफिकेशन इजीली आप तक पहुंचाई जा सके। ओके फ्रेंड्स, तो thank you so much.